अस्सलाम वालेकुम guys and welcome to my channel which is NIKHAT PERWEEN। तो कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी ये paneer tikka की recipe, जो कि ईज़िली आप इसे घर में बना करके एंजॉय कर सकते हैं और वो भी बहुत ही कम टाइम में। और आपको मैं आज दोनों इसके दही वाली चटनी और ये paneer tikka दोनों की recipe शेयर करने वाली हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बगल में बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे मेरी वीडियो की। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस recipe को बनाना। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बना लेंगे दही वाली चटनी। तो दही वाली चटनी बनाने के लिए मैंने एक जार लिया है, उसमें मैंने ऐड किया है पुदीना पत्ता यानी कि मिंट लीव्स, और मैंने यहाँ पे हैंडफुल ऐड किया है यहाँ पे धनिया का पत्ता यानी कि कोरिएंडर लीव्स यहाँ पे मैंने ऐड किया है। और हम यहाँ से पाँच से छः हरी मिर्चें लेंगे और हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन की कुछ कलियाँ, जिसमें चार से पाँच लहसुन का कलियाँ ले लें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक एज your test लेंगे, ज़्यादा नहीं लेना है। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला। तो चाट मसाला हम हाफ़ टी स्पून के करीब लेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें नमक डाला हुआ है तो ज़्यादा नमक हो जाएगा। और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दही। दही जो है वो मैंने गाढ़ी दही लिया है यहाँ पे, यानी कि गाढ़ा दही है। तो यहाँ पे मैंने वो एक कप के हिसाब से दही ऐड किया है। और बस अब हम इसे डाल करके इसमें हम दो से चार बार लगाएंगे। इसमें ग्राइंडर में जो मिक्सी, दो से चार बार मिक्सी चलाएंगे और वो बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो से चार बार चलाना है, एक दो तीन चार, बस चार ही बार करके हमको चलाना है इस तरीके से। और ये आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट हुआ है, ना पतला ना गाढ़ा, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसका। तो ये चटनी जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। और आप चाहे तो इसमें लेमन ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ क्योंकि इसमें दही है तो मैंने लेमन ऐड नहीं किया है, और चाहे तो कर सकते हैं। तो चलिए अब हम टिक्का की recipe शेयर करते हैं। तो टिक्का बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया एक बोल और ये मसाले हैं, मैंने कुछ लिया है।
ये है भुना हुआ बेसन, यानी कि भुन रोस्ट करके रखा है मैंने। उसके बाद मैंने लिया जीरा powder one and half teaspoon, धनिया powder one and half teaspoon, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून और चाट मसाला एक टीस्पून।
तो बेसन जो है उसको मैंने थोड़ा सा पैन में, बस उसको हल्का सा मैंने पैन में रोस्ट कर लिया है, दो चम्मच बेसन को लेकर के। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो दही भी है जो है वो भी मैंने गाढ़ा दही यहाँ पे यूज़ किया है, तो सब दही यूज़ नहीं किया है। अब मैंने थोड़ा ऐड किया है और हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हमें ज़रूरत पड़ेगा तो हम जो भी दही मैंने रखा हुआ बचा करके वो भी हम इसमें ऐड कर। तो देखिए मसाला जो है अभी तक ड्राई है, तो मैंने जो बचा करके दही रखा था वो साइड में वो भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। और अब हम वापस से इसे अच्छे से एक मिक्स दे देंगे ताकि जो बेसन का लम्स वगैरह हो वो बिल्कुल ना रहे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे लेमन जूस। तो लेमन जो है मैंने half lemon juice use use किया है यहाँ पे। और तो यहाँ पे मैंने हाफ़ लेमन जूस को यहाँ पे देखिए स्क्वीज कर दिया, यानी कि गार दिया है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे ऑयल। तो ऑयल जो है वन टी स्पून के करीब लेंगे, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया, यानी कि सरसों का तेल का यूज़ किया है। आप चाहे तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल और या फिर ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। ये सब डालने के बाद हम इसे वापस से अच्छे से एक मिक्स करेंगे ताकि जितना भी मसाला और तेल और लेमन जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बस देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मसाला जो हम साइड से हटा लेंगे। तो यहाँ पे पहले ऐड करेंगे हम शिमला मिर्च। तो यहाँ शिमला मिर्च मैंने लिया है, इसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। देखिए इसे अच्छे से धो करके क्यूब्स में कट कर ले। हम यहाँ पे ऐड तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे पहले वेजीज़। तो यहाँ पे फिर मैंने प्याज लिया है, यहाँ पे देखिए ये भी मैंने क्यूब्स में कट करके रखा हुआ है। आप एक प्याज से चार पीस करें और उसका जो अलग अलग कर ले, बस हो जाएगा। और ये टमाटर को भी मैंने बिल्कुल उसी तरीके से क्यूब्स करके रखा हुआ है, ये भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। टमाटर, शिमला मिर्च और प्याज लिया है मैंने यहाँ पे, तो ये सब मिक्स कर ले। आप चाहे तो आप yellow bell pepper, red bell pepper भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पनीर। पनीर जो है उसको भी मैंने ऑलरेडी जो है कट करके रखा हुआ है क्यूब्स में। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैं स्पून से मिक्स कर रही थी बट हो नहीं पा रहा था, तो मैंने यहाँ पे हाथ का यूज़ किया है। तो आप हाथ से अच्छे से इसे मिला ले। और यहाँ जो है बट मेरा बोल जो है थोड़ा छोटा पड़ गया था, तो मैंने दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है इसको। तो मसाला जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है, पनीर भी बिल्कुल अच्छे से कोटिंग हो गई है मसाला का। तो बस इसे हम मिला करके कम से कम 10-15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। तो देखिए इसको पंद्रह मिनट बाद मैंने लिया है। अब हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मस फिर वापस से मैं एक बार अच्छे से मिला दूँगी इसको। और उसके बाद हम इसको स्टिक करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने स्टिक लिया है, वुडन स्टिक है ये। और इसमें हम ऐड करेंगे सबसे पहले शिमला मिर्च का पीस, उसके बाद हम लगाएंगे टमाटर, उसके बाद हम लगाएंगे प्याज और फिर हम लगाएंगे इसमें पनीर का पीस। तो इसी तरीके से सेम प्रोसेस से हम वापस करेंगे। पहले शिमला मिर्च ऐड करेंगे, फिर हम लगाएंगे टमाटर और फिर हम लगाएंगे प्याज। तो यहाँ टमाटर यूज़ किया, हमने प्याज यहाँ पे ऐड किया और उसके बाद फिर वापस से हम शिमला मिर्च लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जगह बना ले अच्छे से। उसके बाद हम वापस से लगा लेंगे पनीर और उसके बाद हम इसमें ऐड करके बंद करेंगे। शिमला मिर्च से यहाँ पे लॉक कर देंगे और इसमें हमें ऐड नहीं करना, ये बस रेडी हो गया है। तो सेम प्रोसेस से दूसरा भी बना करके मैं आपको दिखा देती हूँ। तो सेम प्रोसेस रहेगा जिस तरीके से मैंने आपको पहले बताया है उसी प्रोसेस से देख सकते हैं आप। मैंने ये दूसरा भी बना रही हूँ। और आप चाहे तो इसको बना करके फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, जब भी मन करे आप बस फ्राई करें और खा लें। तो और या फिर आपके कोई गेस्ट आए तो उसको भी आप सर्व कर सकते हैं।
तो ये वुडन स्टिक है, ये इज़िली आपको मार्केट में वगैरह में मिल जाएगा, बाज़ार वगैरह में। आप इसको यूज़ करने से पहले दस मिनट पहले एक थोड़ा पानी के ग्लास में डाल करके रख दें। तो देखिए यहाँ पे मैं ये बना चुकी हूँ, दोनों, दो स्टिक बन चुका है। और आपको मैं दिखा देती हूँ दो स्टिक। देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आप सब रेडी कर लें, तब तक मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तो यहाँ लिया है मैंने पैन, जो ये है नॉन स्टिक पैन है। इस पर मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा तेल। तेल जो है यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसको थोड़ा फैला लेंगे तेल को, और तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसको थोड़ा सा पैन को घुमा लेंगे ताकि ऑयल जो है चारों तरफ फैल जाए। और उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने सारा स्टिक्स लगा लिया है और हम वन बाय वन करके यहाँ रखना स्टार्ट करेंगे। तो देख सकते हैं आप, तो यहाँ मैंने देखिए रख दिया है। दो, मैं तीन बैच, दो बैच में इसको फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे मैं तीन स्टिक अभी ऐड किया है और तीन स्टिक मैं बाद में दूसरे बैच में फ्राई करके आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ देखिए ये और मैंने डाल दिया है और इसको बस साइड चेंज करते रहना है हमें हल्का हल्का सा करके, और बीच बीच में हमें यहाँ पे बटर वगैरह लगाते रहना है। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम जो रखा है बिल्कुल लो रखा है और पैन को थोड़ा घुमाते हुए रखें क्योंकि जो तेल है वो इस तरफ आए। और जो बचा हुआ मसाला है वो मैं इसके ऊपर डाल दे रही हूँ ताकि मसाला अच्छे से कोटिंग हो जाएगी इसके ऊपर। जो बचा हुआ एक्स्ट्रा मसाला वो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छा सा कलर आ गया है इसका, ये रेडी है। और बीच बीच में इसमें ब्रश में आप थोड़ा सा बटर लगाते रहें ताकि टेस्ट जो है और भी अच्छा हो। तो देखिए ये हो चुका है फ्राई। अब हम एक एक करके इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं आप, मैंने दूसरा भी एक निकाल दिया। इसी तरीके से हम दोनों निकाल लेंगे। आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल लुक। तो मैं इसको सर्व करके इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। तो ये रहा इसका फाइनल लुक और आप देख सकते हैं ये कितना टेस्टी और कितना डिलीशियस लग रहा है देखने में। और ये इसका चटनी भी बहुत मज़े का बना था, बहुत टेस्टी बना था। आप ज़रूर ट्राई करिए मेरे इस रेसिपी से और उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। और मेरा आज का ये वीडियो तो मैं आपको एक का निकाल करके दिखा देती हूँ। तो ये रहा, देखिए इसको मैं निकाल रही हूँ और मैं डिप करके आपको दिखाती हूँ चटनी के साथ। तो देखिए इसको इस तरीके से मैंने डिप करके आपको देख सकते हैं। मसाला जो है, चटनी जो है कितने अच्छे से बैठा है, कोटिंग हुआ है, बिल्कुल पतला नहीं है और ये इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आया है। तो उम्मीद है आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस करें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या पुराने हैं और या फिर रेगुलर बेसिस पे आप मेरे चैनल को देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगल में बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।